नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है आज हम आपको बताएंगे जोति सास्तर के अनुसार नाम की पहले अक्सर से ही कुछ बाते पता लगाई जा सकती है जोति सास्तर में कई ऐसी विद्याई हैं जिन से वेक्ति के चरित्तर और सभाव से जुड़ा सारा रहस्या पता चल जाता है इनी में से एक विद्या है वेक्ति के पहले नाम का अक्सर जिसे जानकर सभाव के बारे में पता लगाया जा सकता है आज हम आपको बताएंगे किस नाम से सुरू होने वाले व्यक्तिका सभाव कैसा होता है जिन लोगों का नाम अंग्रेजी के ए अक्सर से सुरू होता है ऐसे लोग बहुत ही भागयसाली होते हैं ऐसे लोग मौके की नजाकत को समझने वाले और हालात के हिसाब से फैसले लेने के कार्ण ये हर दिल अजीज होते है इनके जीवन में काफी संगर सोता है और जीवन में इनको चीजे देर से हासिल होती है लेकिन जब भी सफलता मिलती है तो वो सफलता अपने चरंग सीमा पर होती है इसके साथ साथ ये दोखे बाज बिल्कुल नहीं होते हैं और ऐसे लोग जिंदगी को खुल कर जीने में दिल्चस्पी रखते हैं जिन लोगों का नाम भी अक्सर से सुरू होता है ऐसे लोग बहुती समवेदन सील और रोमेंटिक होते हैं इन पर छोटे छोटी बाते काफी असर डालती हैं अगर ये रूट जाएं तो इने मनाना काफी आसान होता है बी नाम के अक्सर वाले लोगों को अपने मेहनत पर पूरा भरोसा होता है आम तोर पर इस नाम के लोग काफी धनवान होते है इनके दोस्त बहुत ज़्यादा नहीं होते लेकिन जो होते हैं वो काफी पक्के और गहरे होते है जिन लोगों का नाम सी अक्सर से सुरू होता है ऐसे वेक्ति सामाजिक कार्य कर्मों में बहुत ज़्यादा रूची रखते हैं जिन लोगों का नाम सी अक्सर से सुरू होता है ऐसे लोग सामाजिक कार्यों में बढ़ चड़ कर हिस्सा लेते हैं इनके लिए लोगों की भावनाएं काफी माइने रखती हैं और ये खुद भी बहुत ज़्यादा भावुक होते हैं ऐसे लोग बहुत ही स्पस्ट होते हैं और ये किसी का दिल नहीं दुखाते हैं जो भी करियर चुनते हैं उसमें एक खासा काम्याब होते हैं क्योंकि इनके काम से ज़्यादा इनके वहवार से लोग खुज होते हैं जिसका फायदा इन्हें अपनी प्रोफेशनल लाइफ में हमेशा मिलता रहता है ये बहुत ज़्यादा मेहनत करने वाले होते हैं और मालक्समी जी की इन पर खास महरवानी होती है जिन लोगों का नाम डी से सुरू होता है ये लोग अपनी मेहनत के दम पर बहुत आगे जाते हैं ऐसे वेक्ति थोड़े से जिद्दी सभाव के होते हैं लेकिन ये दिल के बहुती साफ होते हैं बातों के इन्हें जादुगर माना जाता है और लड़कियां उन पर तिटलियों की तरह मंडराती हैं मगर वे एक समय एकी रिस्ता निवाते हैं ऐसे लोग जिन्दी में बहुती कम दोखा देते हैं जिन लोगों का नाम E से सुरू होता है ऐसे लोग बहुत जादा बोलने वाले होते हैं जादा बोलने के कारण ये ख़जरों में भी पढ़ जाते हैं लेकिन ये काफी मजाक्या सुभाव के होते हैं ये जो रिस्ताने बाते हैं उसके प्रती हमेशा इमानदार रहते हैं दिखने में ये काफी आकरसित होते हैं जिन लोगों का नाम F अक्सर से सुरू होता है ऐसे लोग बहुती जरूर्थ से ज़्यादा भावक और लोगों की मदद करने वाले होते हैं इस अक्सर के लोगों की जिन्दगी प्यार से सुरू होती है और प्यार पर ही खतम होती है ये जो भी काम करते हैं वो दिल लगा कर गरते हैं इन लोगों की खासियत ये होती है कि ये जहां भी जाते हैं वहां लोगों को अपना बना लेते हैं इनके अंदर आतम विश्वास कूट कूट कर भरा हुआ होता है। उपका नाम जी से सुरू होता है, ऐसे लोग बहुती शांती प्रिया होते हैं, लेकिन जब इने गुस्चा आता है, तो सामने वाले बंदे की खेर नहीं होती है। ऐसे लोगों में आतम विश्वास कूट कूट कर भरा होता है, ऐसे लोग कम बोलने वाले और प्यार पर ज़्यादा भरोसा ने करने वाले होते हैं, इनको अपनी मेहनत पर पूरा भरोसा होता है और ये भगवान पर बहुत ज़्यादा विश्वास रखते हैं, इसलिए ये हम मेशा धर्म कर्म के काम में लगे रहते हैं जिन लोगों का नाम H से सुरू होता है ऐसे लोग भोती संवेदन सील होते हैं ये लोग अपनी खुसी और अपना दर्द किसे से शेयर नहीं करते इन लोगों को समझ पाना थोड़ा सा मुश्किल होता है लेकिन ये बहुती अच्छ के दोस्त होते हैं ये लोग काफी इमानदार होते हैं और दिल के सच्चे होते हैं ये किसी भी काम में हाथ डालते हैं तो उसको पूरा करके ही छोड़ते हैं ऐसे लोग अपनी मर्जी के मालिक होते हैं और ये दूसरों पर हुकुमत करते हैं लेकिन अगर इन पर कोई परदास नहीं होता है। जिन लोगों का नाम आई अक्सर से सुरू होता है। ऐसे लोग काफी सुन्दर होते हैं। धर्म कर्म के कारिया में बहुत रूची रखते हैं। ऐसे लोगों को हर कोई पसंद करता है। ये बहुती भावुग होते हैं। और हर काम दिल से करते हैं। इस नाम के व्यक्ति बहुती इमानदार और वफादार होते हैं, जितने ये तन से सुन्दर होते हैं, उतने ही मन से सुन्दर होते हैं, ऐसे लोगों के जीमन में काफी तरक्की होती है, पैसा, रुतबा, महबत, हर चीज इनके पास थोक मातरा में होती है, जिन लोगों का नाम के अक्षर से सुरू होता है ऐसे लोग काफी नीडर होते है के नाम के वैक्ति काफी खुबसूरत भी होते है और लोगों को ये अपनी तरफ आकरशित करते है किसी को कुछ भी कह देना इनके सभाव में सामिल होता है के अक्षर वाले पैसा तो बहुत कमाते हैं लेकिन इज़त से इने कोई मतलब नहीं होता, ये अपने मर्जी के मालिक होते हैं, अपनी बात ये बेज जचक किसी को भी कह देते हैं, जिन लोगों का नाम एल से सुरू होता है, ऐसे वेक्ती काफी सुन्दर होते हैं, लेकिन इने गुस्चा बहुत जल्दी आता है, इन पर भगवान की हमेशिया किरपा बनी रहती है, और हर छोटी छोटी चीजों में इने खुशी मिलती है, ये बहुती इमानदार होते हैं, और साहित्ते के छेतर में अपना करियर बनाते हैं, अपनी दोस्ती में ऐसे लोग काफी इमानदार होते हैं, और इनके दोस्त कम होते हैं लेकिन बहुती पक्के और गहरे दोस्त होते हैं जिन लोगों का नाम M अक्सर से शुरू होता है ऐसे लोग हर छोटी छोटी बात को दिल से लगा लेने वाले होते हैं इसलिए इन्हें समवेदन सील भी कहा जा सकता है ऐसे लोग राजनीती में ज्यादा दिखाई देते हैं आम तोर पर लोग इन्हें पसंद करते हैं दिल के काफी साफ इनसान होते हैं जब तक आप इन्हें छेड़ोगे नहीं तब तक ये आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगे इनके उपर किस्मत काफी महरवान होती है इसलिए धन और इजजत इन्हें खूब मिलती है जिन लोगों का नाम N से सुरू होता है ऐसे लोग बेहदी, सवतंतर विचारों वाले और मनमोजी होते हैं ये अपनी जिन्दगी अपने तरीके से जीते हैं ये कब क्या करेंगे इन्हें खुद भी पता नहीं होता इनका किसी से कोई लेना देना नहीं होता है ये अपनी ही धुन और दुन्या में मस्त रहने वाले इन्सान होते हैं ऐसे वेक्ती उपरी तोर पर बहुती शान दिखाये देते हैं लेकिन अंदर ही अंदर ये बेहत आकरामक होते हैं जिन लोगों का नाम ओ अक्सर से शुरू होता है ये बेहती आकर्शक और उर्जावान होते हैं ऐसे लोग समाजिक सेवा भी बहुत ज़्यादा करते हैं इस नाम के वैक्ति बहुती सफल और अच्छे इंसान बनते हैं, इने नाम, पैसा, सोहरत सभी बहुत ज़्यादा मिलता है, प्रेम, भावनाय और रिष्टे भी इन लोगों के लिए काफी माइने रखते हैं, लेकिन ये हर चीज़ को दिल से लगा लेते हैं, जिन लोगों का पैसे शुरू होता है, ऐसे वेक्ति हर किसी का ख्याल रखने वाले होते हैं, घर, प्रिवार, सभी का ये अच्छे से ख्याल रखते हैं, इनके लिए मान सम्मान काफी बड़ा होता है, जिसके लिए ये कुछ भी त्यागने को तियार रहते हैं, इनकी नजर से जो एक बार वो फिर लाग कोसिस कर ले, वो इनके करीम नहीं आ सकता। इनके रुतबे को लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं और इनसे लोग काफी डरते भी हैं। ये बहुती आकरसित होते हैं और दिल के सच्चे और इमानदार होते हैं। जिन लोगों का नाम क्यों से सुरू होता है, ऐसे लोग पैसा, प्यार और नाम कमाने वाले होते हैं। अपने आप में ये हमेशा खुए रहते हैं और ये लोग कभी किसी को नुक्सान नहीं पहुँचाते हैं। ये लोग अपनी बाते जल्दी किसी को शेयर नहीं करते हैं जिन लोगों का नाम आर से सुरू होता है ऐसे लोग बहुती भागे साली होते हैं रुतबा और दोलत दोनों ही इनके पास होती है दिल के बहुत अच्छे होते हैं और ये जरूर्थ पढ़ने पर दूसरों की मदद भी करते हैं ये हमेशा कुछ नए की तलास में रहते हैं इसलिए ये वहीं जाते हैं जहां इने ग्यान मिलता है जिन लोगों का नाम ऐस से सुरू होता है ऐसे लोग बहुती भागे साली होते हैं इनके अंदर आतमिस्वास कूट-कूट कर भरावा होता है ये पक्की दोस्ती निबाने वाले वैक्ति होते हैं इनके अंदर इमानदारी, वफादारी हमेशा रहती है ये वैक्ति अपनी मेहनत के बल पर कुछ भी पा लेते हैं हाला कि ये थोड़े से सक्की मिजाज वाले भी होते हैं जिन लोगों का नाम T से सुरू होता है ऐसे वैक्ति बहुती मेहनती, होसियार, जालाक और बद्दिमान होते हैं इस अक्षर वाले वैक्ति अपनी खुसी और गम जल्दी किशी को नहीं बताते लेकिन हां दूसरों को हमेशा खुस और उनके दुख दूर करने के कोशिस करते रहते हैं लोग इने इसी गुण के कारण बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं जिन लोगों का नाम U से सुरू होता है ऐसे लोग बहेदी जोसिले, होसियार और नेक दिल होते हैं ऐसे वेक्ती छोटी छोटी बातों पर खुश रहते हैं किस्मत हमेशा इन पर महरवान होती है इन पर पैसा, सोहरत, सब कुछ महरवान रहता है लेकिन इनके पास गमण नाम की कोई चीज नहीं होती है इस अक्षर वाले लोग प्यार के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं जिन लोगों का नाम वी से सुरू होता है ऐसे लोग बहुती भागेशाली होते हैं ये अपनी बाते, अपने सपने किसी से शेयर नहीं करते ये वही काम करते हैं जिसमें इनका मन लगता है इनको चीजें रुक-रुक कर और धीमी गती से मिलती हैं लेकिन सताई तोर पर इनके पास रहती है ये जिद्धी और आलसी भी होते हैं लेकिन वक्त आने पर ये अपनी जिम्मेदारी वखोबेने बाते हैं जिन लोगों का नाम W अक्सर से सुरू होता है ऐसे लोग बहुती ज्यानी, रोबदार और जिद्धी सभावाले होते हैं ऐसे वक्ति दिखावा बहुत करते हैं जिसके चलते ही अक्सर फिजूल खर्ची करते रहते हैं इस नाम के लोग धर्म कर्म में भी काफी रूची रखते हैं जिन लोगों का नाम X अक्सर से सुरू होता है ऐसे लोग बहुती जल्दी बोर हो जाते हैं ये लगातार बोलते रहते हैं जिसको करने में इनको मजा आता रहता है एसे लोग अपने ख़याली दुनिया में काफी जीते रहते हैं जिन लोगों का नाम वाई अक्सर से सुरू होता है वो काफी समवेदन सील और आतम निरभर होते हैं ऐसे व्यक्ति अपनी जिम्मेदारी काफी अच्छे से निवाते है ये जो भी रिष्टा निभाते हैं उसको जल्दी नहीं तोड़ते लंबे समय तक निभाते हैं पारिवारिक जीवन ऐसे लोगों का बहुत अच्छा होता है जिन लोगों का नाम जैड अक्सर से सुरू होता है ऐसे लोग सभाव से काफी रोमेंटिक होते हैं जीवन में चीजे इनको आसानी से मिल जाती हैं किस्मत इन पर काफी महरवान होती है प्रेम के माबले में ये खिलाडी होते हैं उमीद है दोस्तों आपको हमारी ये जानकारी अच्छी लगी होगी हमारा आपसे निवेदन है अगर जानकारी अच्छी लगी तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद